नमस्कार दोस्तों आपशेवी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आपशेवी को बता दें कि आने वाले चार दिनों का शमय आपशेवी के लिए शबशे भागी शाली शमय है यश्व में आपशिवी के उकलियों की शबशे बड़ी खुश्यबरी हाथ लगने वाली है जिया दोस्तों यश्व में आपशिवी के घर और परिवार में खुश्यों की एक नई उमंग होगी क्यों दोस्तों आप शिवी के जानकारे के लिए बता दे कि ये अश्मे आप शिवी के जुनकाल में दो देवी शक्ती आने वाली है आप शिवी के घर में दो देवी जोती का अगमन होने वाला है जिनके कारण दोस्तों आप शिबी का घर और परिवार में कुछ इशा शकार तक मौहर रहेगा कि आपके हाथ शिर्प बहुत शिर्प कामियाबी लगने वाली है बशरते दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि अश्मी गरहों के तती के शाथ साथ ये दोदर देवी शक्ती भी आपके शाथ है तो दोस्तों ये अश्मी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बेहद ही आवश्य होंगे ये दोस्तों ये बातें आपके जीव अनकाल के लिए उराने वाली भाष्यरी बहुत ही आवश्यक है तो दोस्तों ये आप दिल बिलकुल ही ध्यांश दूनेगा जो भी जातक आज के इस वीडियो को अंदर तक ध्यांश दिख लेगा उन शबी के जुनकाल में जो बड़ी महत्मुन घटना आने वाली चार दिनों के अंदर होने वाली है कि दोस्तों वो कभी अपने में भी सोच नहीं शकती और जो भी आज के इस वीडियो को नजर अंदाज करेगा वो अपने जुनकाल में उम्र भर भस दाएगा क्यों दोस्तों कुछ येशी महत्मुन कोश्क अपरी अगले चार दिनों में आप शबी को मिलने वाली है कि शुनकर आपके पेरों तले जमिन की शक जाएगी जी हाँ दोस्तों शादि दोस्तों ये शी में आपको कौन सी उपाये को करना चाहिए दोस्तों इन शबी के बारे में हम पूरे ही विस्तार शेवात करेंगे शादिशा दोस्तों कुछ महत्मुन बाते हैं जिनका ध्यान आपको अपने जुनकाल में रखना बहुत यला वश्यक है जो कि दोस्वों यहाद दो देविदिता आपको हमेशा शंकेत देते हैं और दोस्वों आप उन्हें नजर अंदाज कर देते हैं इसलिए दोस्वों कौनशी शाख भनी आपको अपनी जुनकाल में बरतनी है कौनशी बातों का आपको ध्यान रगना है दोसों सारी बातें आपको बहुत विस्तार तरकेशी बताने वाले ही बश आपका यही कर्टब और दाई तुरहेगा कि आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंते तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा दोसों थोड़ा शाभी मिश मत केजिएगा कि दोसों बहुत शारी जाद तक वीडियो को मिश कर देते हैं और आगे चल कर उन्हें कोई भी लाब फराप्त नहीं होता है जिया दोसों वीडियो में शारी बातें आपकी जुनकाल के लिए बहुत ज़्याद आउशक है अगर आप इन्हें अन्त तक ध्यान से देख लेंगे तो दोसों हम दावे के शाद क्या शकते हैं या दो देवताओं के अशिरबाश या आपकी जुनकाल में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी क्यों दोसों आप शिवे की जानकारी के लिए बता दी दोसों आप शिवे की जुनकाल में शारे श्मशाय दुर हो जाएंगे शारे शंकट आपके जुनकाल से खत्म हो जाएंगे दोसों आप शिवे को बता दें कि पिछले कई श्मश्य आपको बहुत शारी कारियों में तरकी मिली है बहुत आपके कार्यों में रुकावटें भी खत्म हुई है जी हो दोसों। और दोसों, कभी कबार आपकुछ यशे गलतियां भी कर देते हैं जिनके कारण आपके जुनकार से यह देविधिवता रुष्च भी हो जाते हैं जी है दोसों। दोस्वों आप शिबी को बता दें कि आपकी जुनकाल में कई शारे शेक कारे हैं जिन में यह देवी दिवताओं के शिरबाशी वो कारी देखते ही देखते हैं लेकिन दोस्वों कई शारे शेक कारे हैं जिन में आप कुछ गलती कर देते हैं जिन के कारण यह देवी दिवता रुष्ट हो जाते ही और आपको कारियों में नुक्षान उठाना पड़ता है जिया दोस्तों लेकिन दोस्तों इसका मतलब यह नहीं कि यह देविदियुता आपके उपर प्रशन नहीं है दोस्तों यह देविदियुता आपके शाया बनकर शात रहता है और यह चाहता है कि आ आप कोई भी गलती ना करें अपने जुनकाल में आप हमेशा शत्य की राह पर चल कर आगे बढ़ें जियन दोस्तों इसलिए आपको कई बार इशने कारियों में नुक्षान भी दिये हैं ताकि आप उनसे कुछ शिक शकें कि आपके लिए क्या शही है और क्या गलत है जियन द शुमेशे आप अपने जुनकाल में प्रिशानियों को देख रहे हैं प्रिशानिया आपके जुनकाल में आ रहे हैं अपने जुनकाल में कई तरह की आप अर्चने को देख रहे हैं मुशिवत आपके शाथ एक नएक नई नई आते ही रहती है जितना आप मेहनत करते हैं दो दोस्तों हम आप शिबी को पता दें कि पेशा भी आप शिबी के डियूनकाल में टिकता नहीं है। जिए दोस्तों जितना आप पेशा कमाते हैं उतना पेशा आपके पास रह नहीं पाता है। दोस्तों किशी और कारी में, किशी और छेतर में लग जाते हैं, जिनसे दोस्तों आप पेशी की बचत नहीं कर पाते हैं, जिनसे दोस्तों अगर आप थोड़े बहुत मुशिल से भी पेशा को बचाते हैं, तो दोस्तों भापेशा किशी ने किशी बिगन बदाय में खत्म हो बता दें कि अब आपको दोबारा वक्त मिलने वाला है जी दोसों और अब शी आपको कौन शी बातों का ध्यान रखना है कौन शी गलती नहीं करना है ताकि यह देवी दिवता आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है ताकि यह देवी दिवता आपको कुछ बातों का ध्यान जिन हम जो आज के वीडियो में आपको बात बताने वाले हैं। जिने दोस्तों वह बातों को आपको अपने जुनकाल में भिलकुल ही धालने में नहीं है, तके जुन márकी जुनकाल में दो बाहरा कोई बैशिय मुश्यूत नाँ, कोई भी इशिश महिश्या ना है जिनसे आप अपने जुनकाल में तंग हो जाए जिन दोस्वों बहुती शरल और बहुती खाश उपाई बताएंगे जो कि दोस्वों आप शिबिकी जुनकाल के लिए महत्पुन है जो यहां देवी दिवताओं को प्रिशन करेगा और आपको हमेशा शही कारे करने की ओर लिकर जाएगा जिहां दोस्वों आप कभी भी अपने जुनकाल में शही कारे नहीं करेंगे ताकि यह देवी दिवताओं रूष्ट हो जाए तो दोस्वों शारे बात विशेच है इन बातों को ध्यांश देखिएगा इनसे आप अपने घर जिवनकाल को बहुत ही बहतर दिशा में लिकर जापाएंगे तो दोस्वों विडियो को आगे बिलकुली ध्यांश दिखिएगा जिहां दोस्वों आप शिवी को बिता दें कि अब शे आप शिवी की जुनकाल में राज्जियों का निर्वान होने वाले हैं तो ऐए सच्चे मन से विडियो को एक प्यारक्ष लाइक करके कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन से जय मालक्षमी जय भुलिनात जरूर लिखेगा दोस्वों माता लक्षमी और भगवान भुलिनात का शिम शिवाद आप शिवी को प्राप्त होगा जी हां दोस्वों तो ऐए दोस्व बात करते हैं, दोसों आप शिवी को बता दे कि आपके जुनकाल में कई शारेशे कारण है, जो कि अंजाने में आप गलती कर देते हैं और आपको नुक्षान उठाना पड़ता है, दोसों हम जानते हैं कि आपके अपने ही लोग शत्रू बन जाते हैं, जिया दोसों, कई बार आप अपने ही लोगों शी परिशान हो जाते ही आपके बहुत शारी कारोबार में अर्चने आ जाते ही और उन शारी अर्चनों में आपके अपने ही लोगों का हाथ होता है और दोस्तों हम आप शिबी को विदा दें कि या शुमे आप अपने जुनकाल में इन्ही बातों का ध्यान रखना है कि कौन से अपने बनकर जो आपके जुनकाल में शत्रु घुम रहे हैं उनसे बस आपको शमलना है जिया दोस्तों आप शुबी को बिदा दे कि आपने पिछले जिवनकाल में पिछले श्यमें अंत्राल में जिसका भी आप भला किये हैं वही लोग आपके लिए बुरे शाबित हुए हैं लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि आपका दिल और आपका भाव बिल्कु है निस्सल है आपके मने में कोई छलकफट नहीं है आप साफ दिल की इंसान है और हमेशा आप लोग की भलाई की ही बारे में शुझते हैं अगर कोई इंचान आप शी मदद मांगे तो दोस्तों आप उन्हें ना कारते नहीं हैं आपके दिल में आपकी दिमाग में बश्य ही रहता है कि हमसे जो हो सकता है हम इनके लिए जरूरेंगे और दोसों आप कई बार करते भी है जियां दोसों शादिशा दोसों आपको बदा दे कि कई बार आपने दूसरों को खुशी देने के लिए खुद को भी गड़े में भर ले हैं और दोसों आगे चल कर वो इंशान आपके शात नहीं होते ही, वो इंशान आपको भूल जाते ही, जिहां दोसों, और आपको तब जाकर बुरा लगता है, कि हमने अपने जुनकाल में जिसके लिए इतना कुछ किया, इतना उनके शाहता की, उनके लिए दिन और रात तक नहीं देखिए जब उन्होंने जो बोला हम उन्हों के लिए तैयार उनके लिए खड़े थे लेकिन वही इंशान आज हमको धोखा देती है हमारी भावनाओं की कदर नहीं की तो दोस्तों आशे में आपको बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जी है दोस्तों और आप इन्हीं शब चीजों को देखकर कभी कबार खुद ही खुद रोते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि आप बिलकुल भी निराश और बिलकुल भी मायुश मत होएगा दोस्तों किश्मत आपके शाथ है भगवान की शक्ती आपके शाथ है या दो दिदाओं का शिर्वाद आपके उशाथ है जो कि आपको हमेशा नजर लगाए देते ही कि आप क्या कर रहे हैं दोस्तों आप यकीन मानिए अब शिविक की जुनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है दोस्तों आपके जुनकाल में बिल्कुले खुशियां होंगी बस आपको अब इन लोगों से शा एशी नजर नहीं रखते हैं जिनसे उनका अपमान हो जाए जिनसे उनको हाने हो जाए जी हैं दोस्तों और इन्हें शबी अच्छे शोभाव इन्हें शबी अच्छे भाव की गारण या दो दियुदियुताओं के उपर बहुत ज़्यादा परशन रहते हैं आप गलत भी क पिर भी यो दो दो एताओं का शिरवाद आपके शात रहता है इनका नजर आपके शात हमेशा रहता है अगर आप कभी कभार गलतिशे कोई कारी कर देते हैं तो दोसों उनमें आपको अंदाज भी देते हैं जिन बातों को आप कभी कबार नजर अंदाज भी किये हैं जिनके कारण आपको मुशिवतों का शामना करना पड़ा है इसलिए दोस्तों आपको अबशे वह गलती नहीं करनी है जो आपने अंजाने में की है जी दोस्तों इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके जुनकाल में जो भी आने वाले शुमे की क्रियाएं होंगी जो भी आने वाले बात होंगे जिनको आपको धियान में रखना होगा उन शबी बातों के बारे में बात करने वाले हैं जियान दोसों, शर्व परतम दोसों आप शिवी को बतादे कि यश में आपकी जुनकाल में बहुत यची योग का निर्मान होने वाले हैं, आपकी जुनकाल में यो दो दिर्दाओं का शुरुबाच साथ है तो आपको कौन से शावधानी रखनी हैं, तो दोसों आपको उशार नहीं करना है, आपको अब पहचानना है कि कौन लोग आपके अपने हैं और कौन लोग आपकी पराए हैं, कौन लोग आपके मुह पर अच्छे बोलती हैं और पीट पीचे आपके घात करते हैं, दोसों इन सभी लोग को पहचान कर, आपको इन शी रिस्ता बिलकुल ही तोड़ देना है जिया दोसों अगर आप एशा करेंगी तो दोसों आने वाले श्रम में आपके जुनकाल में कोई भी गलती नहीं होगी और दोसों यही लोग होते हैं जो कि आपको बहकाव में लाकर कोई गलत कारी भी करवा देते ही जिनसे आपका कारे भंग हो जाए जिनसे आपके श्रमान में समाज में नाम खराब हो जाए यह बहुत शारिशियों परियाज करते हैं जिया दोसों हलांकि कई बार इन्हों उने आपको जान श्री मारने की भी कोशिश की है और दोसों आप इन बातों को नजर अंदाज भी की हैं कि ये श्रमे की ही दोस है ये गरहों का ही दोस है या फिर ये हमारी किशमत में था लेकिन दोसों हम आपको बिदा दें कि गरहों की जो इस्तिती है यो हमारे ही करमों के नुखा चलता है ये दूसरों गरों की तती तो है ही हम जिसा करम करते हैं वेश्य गरों के भी तती बंती है इसलिए दूसरों इन बातों का ध्यान रखें कि हमेशा आप अपने ही इसे लोगों के साथ गुमें जो कि «ब्ल. शगये अपने हैं बस्पों क Honors को क्या करना शरफलता की प्राप्ति होगी शबशे पहले दोस्व आप श्विक को बता दें कि अश्मी आपको रोजगार में जो लंबे श्मीष सी अर्चने देखने को मिल रहे थी दोस्व वह अर्चने से श्माप्त होने वाली है और आपकी रोजगार फिर 제가 चलने वाले हैं बहुत ही तेजी शे जिन लोग के पास रुजगार नहीं थी दोस्वों उन शबी कोई अश में मन चाहे रुजगार की प्राप्ति होने वाली है जे दोस्वों और जो लोग पहले शेही रुजगार में कारिकरत हैं आफिस में आफिर कोई इसा जॉप करते हैं उनमें दोस्तों बढ़ोतरी होगी और आपके शारे शिनियर आपका शमान भी करेंगे तो दोस्तों शमी आपके लिए बहुत थे महत्पून आने वाले हैं दोस्तों हम आप शिवी को बताते हैं कि बिचले शिमे से जो भी आपके कारियों में आपके इसे जो कारवारे हैं उनमें नुक्षान मुश्विते उठाने पड़ रहे थे दोसों उनसे इसमें छुटकारा मिल जाएगा और जो भी आपके वैपार के चत्र हैं वो दुगनी तेजी से तरकी के और बढ़ते जाएगा यह दो दिवताओं का शिरबाद है इनके कारण आपके जुनकाल में जो शत्रू आपको परिशान कर रहा था जो आपको बदनाम करने की साजिशें रच रहा था दोसों वहाँ अब आपको परिशान नहीं कर पाएगा और जो आपको साजिशें रच रहे थे उनमें वो खुद ही भशने वाले हैं जियां दोसों बश आप शुभी को बता दें कि पिछले केश में से ये लोग बहुत ही जुरदार कोशिश कर रहे थे आपको भशाने की आपको बदनाम करने की शमाज में आपके नाम केशे खराब हो ये शारे शनेंत यूए लोग दिन रात रस्ते रहते थे तो दोसों हमने हैं आपको तो बता ही दिया कि इन लोगों शियाब आपको शाउदन रहना है बस दोसों आपको क्या करना है कि जो भी आपके जुनकाल के थे नुक्सांदायक और ये दो द्यूता हमेशा आपके ज४कारण से रूष्ट हो जाते हैं किसी आपको छोटे का अपमान नहें करना है और ना ही आपको बड़े बुजुरूगों का अपमान करना है नारिक आपको हमेशा शमान करना है अपने घर परवार में हमेशा मिल जूलकर आपको चलना है दोस्तों इन शे यह दो देवताओं का शिरबात आपके पर बना रहेग दोस्तों जो लोग आपको बदनाम करने की साजिसें कर रहे हैं वो लोग अब खुद ही बदनाम होंगे। जिन से आपके कई चित्रों में धन की प्राप्ति होने वाली है। दे रहे तो दोस्तों वहाँ पेशा आप बिल्कुल ही मत देजीगा। क्योंकि दोस्तों अगर आप यश में पेशा देंगे तो दोस्तों वहाँ पर आपको रुकाउट हैं आशकती है। आपके लिए शावधानी है। दोस्तों आप होते हैं कि आप सबके लिए अच्छे वैवार रखते हैं लेकिन दोस्तों कुछ लोग की पहचान करना भी आपको ज़्यादा वश्यक है। दोस्तों यश्मे कुछ लोग रोते हैं और आपके शाथ नाटर करके आप शी पेशे लेते हैं लेकिन दोस्तों उसके मन में छल की भावना होती है और दोस्तों वह पेशे आपको देना नहीं चाहते हैं। लिए दोस्तों जो विक्ति को आप देख रहे हैं कि ये शाहता की लायक है ये शच बोल रहा है तो दोस्तों उनी को देजिएगा हलांकि दोस्तों ये शमी घरों की जो इस्तती है आपके शामने बिल्कुल ये छली विक्ति आने वाले ही जो कि आप से सहयोग मांगेंगे और प्रियष में आपको इसावधार नेजना होगा कि दोस्व detto आपका जो पेशा है वो फंशरक्टा एं बस दोस्वइश बात का दिया रखे तो आई दोस्तों आपको सबसे पहले बता दें कि जो दो देज़ताओं का शिरवाद है वो दोस्तों पहला देवी है धनकी देवी मातालक्षमी जिने दोस्तों धनकी देवी मातालक्षमी का शिरवाद आप शिरवी के शात रहता है जिने दोस्तों आप जहां भी जाते हैं ज दो भी कारी करते हैं जिनमें भी पेशा लगाते ही अगर वह पेशा शही होता है तो दोस्तों धन की देवी माता लक्षमी आपकी जंकाल में पेशों की बारिश करती है वह पेशा आपको दुगनी चोगनी तरफाश आपको लाब दिलाती है जे दोस्तों आपके अच्छे कर् दोस्तों पहला तो हमने आपको बता ही दिया कि उन लोगों आपको बता दें कि अब आपको अपनी जुनकाल में पेशों का विसे ध्यान रखना है पेशे को दोस्तों कई ऐसे अस्तान पर खर्च मत किजेगा जो कि आपके लिए उतना कारगर नहीं है जितना आप शूच रहे ही है दोस्तों हमेशा पेशे का जो खर्चा है वो सभी श्र Bitte पर ही किजेगा व्यर्थ के खर्चों में जो इनसान पर जाता है दोस्तों उनके जीवनकाल से धनकी देवी माता लक्षमी रूष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको बच इस बात क्या रखना है और धनकी देवी माता लक्षमी के शिर्बाश्य अब आने वाले शिव में खुशिया मिलने वाली है धन की अपार श्रम्भौनाई बन रही है जिन से आपको लाब मिले जिन से आपका आर्थिक जती आपके पेशों के जो शमश्या है वो खत्म हो जाएंगे जिहां दोस्तों आप शिवी को बिद्याते की माता लक्षमी के शिर्वाशी धन के देवी माता लक्षमी के शिर्वाशी अब आपके जुनकाल में धन्यों का भी निर्मान होने वाले हैं जिन के कारण दोस्तों आप शुबी की जुनकाल में जो भी मुश्यवत है पेशों को लेकर जो भी शमिशाए हैं जो भी घर में बधाएं उत्पन होती है पेशों को लेकर दोस्तों वो शारे बधाएं अब धीरे धीरे कत्म होने वाले हैं और घर परिवार का महौल आप प्रश्मिक्य अश्रवाद है। उनका नजर आपके परिवार पर हमेशा रहता है। तो दोस्वं हमेशा आप अपने परिवार के शाथ मिल जूल कर चलिएगा। बस आप इस बात का देनरकिएगा। किशी के बातों में आकर आप अपनी परिवार के खिलास बिल्कुल भी मत कि दोस्तों लोग भले ही आपको कुछ गह दे लेकि दोस्तों घर परिवार की लोग ही आपके एशे हैं जो कि आपके शाथ दिल से देंगे आपकी भहनोई से देंगे कि दोस्तों वो लोग जानते हैं कि आप क्या चाहते हैं और कि आपके लिए जरूरी है और लोग दोस्तों मतलब उसे ही आपको याद कर रहे हैं बस इस बात के आप ध्यान रखेगा और परिवार का शाथ आप पिल्कुल भी मत चुड़ीगा दोस्वों हमारा कहने का अर्थबश यही था शाथे साथ दोस्वों आप शिवी को बता दें कि दूसरा जो देवता है वह है दोस्वों देवों के देव महादेव का शिरबात पिछले पांच शालों से आप शिवी की जुनकाल में है पिछले पांच शालों से आपके घर परिवार पर इनका नजर है जिन के कारण दोस्व आपको कई शारी संक्रणों से भी भगवान भूले नात ने बजाए हैं, बहुत शारेशे बधाएं आपकी जुनकाल में आई थी, बहुत शारेशे दुरघटनाएं आपकी जुनकाल में आई थी, जिनसे श्वेंग देवों की देव महादेव ने आपकी रक्षा किया है, और मातों का द्याना है दोस्तों बस आपको अपने जुनकाल में अभी एही करना है कि श्रमी निकाल कर आपके जितना भी श्रमी तख़ कारी हो टोस्तों उने श्रमी को करने के बाद थोड़ा शर्म श्रम आप अपने देव देताओं के लिए जरूर निकालीगा, क्यों दोस्तों ये आपके इश्ट देव हैं, ये आपके धन के मालिक हैं, ये आपके वैपार के मालिक हैं, तो दोस्तों इन पर आप बिलुकुल ही ध्यान दीजेगा, जी हैं दोस्तों और शमे निकालकर आप भगव ऑगवान भॉलेनात की पुजा जरूर कीजिगा, दोस्व इंश्य भगवान भॉलेनात आपके कभी रूष्ट नहीं होंगे, और आपकी जुनकाल में जो भी बदाएं आएंगे, दोस्व उन्हें यह हर लेंगे, और दोसों आने वाले शिवमे भगवान भूलेनात के शिर्बाद से और जो आपके घरहों में एस्तिती मर ही है इनके नुश्वार कॉनशी बदलाओ देखने को मिलेगी दोस्तों हम आप शिवी को बढ़ा दें कि यश्ट में ये जो दो देवदिताओं का शिरबाद है इनके कारण जो भी लोग प्राइवेट कमपनी में जाना चाह रहे थे तो दोस्तों आप शिवी को बढ़ा दें कि वहाँ पर आपको शफलता मिल सकती है हलांकि पिछले करिश में से आपको बार-बार वहाँ पर शफलता मिल रही थी आपका जो बीजा था आपका जो कारे था वो दोस्तों हमेशा सफल चरना था लेकिन दोस्तों अब आपको शफलता आवशि मिलेगी यह दो देवी दिवताओं का शिरबाद आपके शाथ है और गर्णों का यही शंकेत है कि जो भी परिशानी आपको जिस शेतर में मिल रहा थी वो आपको खत्म होने वाली है और दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में यह दो देवी दिवताओं है इनका विशेश किरपा बना रहेगा इनका विशेश नजर बना रहेगा दोस्तों आप शिवी को बता दें कि माता लक्षमी शिरब आपके ही जुनकाल में एशा रहष खोलने वाले हैं जिनसे आपको धन की शारी शमयशाएं खत्म होने वाली है दोस्तों आने वाले श्रम में आपको काच्मिक धनला की प्राप्ति होने वाली है जी हाँ दोस्तों आप शिवी को बता दें कि आपके अच्छे कर्मों के कारण आपके अच्छे शोभाव और आपके अच्छे शरदा के कारण या दो देवी देवता आपके जुनकाल में हमेशा प्रेशन रहते हैं जी हाँ दोस्तों शाथिशा दोस्तों आपको बता दें कि मातालक्षमी उनके जुनकाल में रुष्ट हो जाती है जो अपने घर में पती पतनी आपश में लड़ाई करते हैं और हमेशा पती अपने पतनी का अपमान कर देते हैं तो दोस्तों एश्य में मातालक्ष में उनके जूनकाल से रुष्ट हो जाती है तो दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है हमने आपको पहले ही बदाए है कि किशी भी नारी का आपको पनना नहीं करना है इनसे दोसों धनकी देवी मातालक्ष में हमेशा रुष हो जाती है तो दोसों इस बात का आपको ध्यान रखना है कि घर में कभी भी आपको इशी होहला का महौल नहीं करना है नहीं लड़ाई ज कारे सल पर हो कहीं पर जा रहे हो बस आपको औरत का शमान करना है दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखिएगा हमेशा कि माता लक्षमी का नजर आपके शाथ है आप जहां भी जा रहे हैं जो भी कारी कर रहे हैं माता लक्षमी का नजर आपके शाथ है तो दोस्तों कभी भी भ आगे शे जाने जाने में करेंगे तो दोस्वों आपकी जुनकाल के लिए बहुती बड़ा मुशिवत का ये कारण बनेगा। दोस्वों इस बात का ध्यान रखें अगर आपको कोई औरत कोई इस तरी एशा हो जो जुरुत मन्द हो जो आपसे सयुग मांग रही हो तो दोस्वों उनकाप जरूर ही सयुग कीजिएगा। अभी भी किसी औरत को ठगने की आप कोशिश भी भूल कर भी मत कीजिएगा। दोस्वों ये आपके जुनकाल में मातालक्षमी की प्रिक्षा हो शुती है। दोस्वों आपको अपने जुनकाल में एशी बातों का द्यानकना है इसे दोस्वों धन की दिवी माता लक्षमी बहुत ही ज़्यादा प्रशन होती है और धन में जो दिक्कत आती है धनाने में जो दिक्कत आती है जो पेशे की समयशाय बढ़ने लगती है दोसों इन्हें शभी के कारण होती है तो दोसों गर आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो उशारी ये बधाएं खत्म हो जाएंगी रोज़गार की प्राप्ति होगी और पेशों की दिकत जो आपके जुनकाल में चलती है वो जड़शे ही शमाप्त हो जाएंगी तो दोसों आपको क्या करना है कि औरत का शमान करना है जिहां दोसों तो दोसों इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है शादिशा दोसों हम आपको बता दें कि महादेव आपशी कभी कभी रुष हो जाते हैं दियों दोसों आप लोग शौमवार के दिन अगर 99 खाते हैं मांश मंदरा का शेवन करते हैं तो दोस्तों इश्य महादेव रुष हो जाते हैं आप इश बात का ध्यान रखें और दोस्तों अगर आप महादेव यानी शिविके मंदिर में कभी भी जाते हैं, कभी भी उनके जुनकाल में आप हाजरी लगाते हैं, तो दोस्तों वहाँ पर कोई भी खाली बेठा दिख जाए, तो दोस्तों उन्हें आप परशाद को अवश्य खिलाईएगा, दोस्तों इन महादेव हमेशा आपके ही अंदर बेठा रहता है जी तो अगर आप उन्हें परशात खिलाएंगे तो दोसरों आपके मन आपके हिर्दे परशन होगी तो महादेव ये आप शी परशन होगी बस आप इस बात का धिन रखें दोसरों बात बहुत ज़्यादा मैद्पून और ब पर शफ़ाई वाला हूँ या फिर कोई भी गरीब मजदूर हूँ जो दोस्तों इशाव्यक्ति है जो अपने डेली के कारेकर के पिश्रिक माता है और अपना जिवन यापन करता है उनको जो इंशान परिशान करता है उनके उपर महादेव का किरपा दिश्टी कभी भी नहीं होता है जिया दोसों इस बात का दियन रखेगा उन्हें जो प्रिशान करता है उनके जुनकाल में महादेव की कुद्रिष्टी उत्पन होने लगती है और जो लोग मेहनत करते हैं मजदूरी करते हैं और अपने मेहनत से अपने जुनकाल में खाते हैं तो दोसों उनके जुनक अपने इस कारियों को लेकर बहुत ज़्यादा प्रिश्णा रहते हैं और कारी को करते करते अपने जुनकाल में बड़ी-बड़े मुकाम को हसल करते हैं तो दोस्वों आपको बश इन बातों का देहना है कि अपने जुनकाल में जो भी एशे लोग हो जो एशे गरीब मजदूर हो अशाय व्यक्ति हो उनके उपर अरत्याचार नहीं करना है और अगर आप देख भी रहे हैं तो दोस्वों उन्हें देख कर आप भागेगा मत जी है दोस्वों इनसे भी महादेव बहुत ज़्यदा प्रिशान हो जाते हैं कि दोस्वों आज के जिवनकाल में आप देख रहे होंगे कि अगर कोई दूसरा व्यक्ति किसी तिसरे व्यक्ति को मार रहे हैं तो दोस्वों किसी व्यक्ति को कोई परभाव ही नहीं है वो अपन उन्हों लोगों की मदद करें जो आपके शामने अत्याचार कर रहें तभी तो आपके शामने वो किशी और का अत्याचार कर रहे हैं तो दोस्तों आपको बश भागना नहीं है बश आपको भगवान भुलनात आपके शाहते ये शमच कर आपको उनकी मदद करना है जितना आपसी होश कि आप एशी बातों का पर्योग कर सकते हैं जो कि उनके शपोर्ट में हो उनके शाहता के लिए हो और वो लोग उनकी जुह मजाक न उड़ाए तो दोसों गर आप एशा करेंगे तो दोसों आप महादेब की नजरों में हमेशा ही उच्छ अस्थान की प्राप्ति करेंगे और महादेब हमेशा आपको शारी कारियों में शफलता दिलाएंगे जिया दोसों शादिशा दोसों हम आप शुवी को बता दे कि जो लोग छोटे बच्चों पर बेवज़ा हाथ उटाते हैं बेवज़ा ही छोटे बच्चों को प्रिशान करते रहते हैं तो दोसो कुछ लोग अपने जुनकाल में माता-पिता को परिशान करते हैं जे दोस्वों माता-पिता की आग्या का पाला नहीं करते हैं उन्हें तकलीब देना चाहते हैं जो लोग अपने जुनकाल में इशाकारी करते हैं दोसों जो लोग माता पिता को तकलीब देती हैं उन्हें प्रिचान करना चाहते हैं उनकी बातों को नहीं मानते हैं उनसे हमेशा भगवान नाराज रहता है दोसों बश यहीं सब गलतियां है जो आपको भूल कर भी नहीं करना है अपने जुनकाल में जे दोसों अब आपको क बहुत बड़ी गलती होती है दोसों जो किन्नर होते हैं खुद नहीं बनते हैं दोसों उन्हें भगवान बना कर भेजते ही और भगवान की बनाई हुई चीजों पर अगर आप हाशेंगे भगवान की बनाई हुई चीजों को आप मजाग उड़ाएंगे तो दोसों ध्यान रखेगा कि भगवान भी आप शी नाराज हो जाएंगे और भगवान भी आपको इशे कार्जिं को देंगे जिन से आपको नुख्शान हो जाएगा तो दोसों बश आप इस बात के ध्यान रखें जियां दोसों, शादेशाद अगला जो बात है, दोसों है बेजवान जानवर और पशु को मारना पिटना, जियां दोसों, बहुत चारेशी लोग हैं कि बेजवान जानवरों को परिशान करते हैं, जियां दोसों इसे शनीदेव का परकोप लगता है, जियां दोसों, आप श कर जाते हैं जो लोग इन शत्तिक को लेकर शावधान नहीं रहते हैं जो लोग इने रहते हैं जो लों वी दूसरों कि जुंकल में शनदेव की कभी किड़पा दश्ची नहीं रहती हैं जो दो समघмен को बतादें कि अब आपको अपनी अगर आप इशा कर रहे हैं तो दोसों इन शबी को आपको भूल कर भी छोड़ देना है दोसों अगला जो बात है वो बहुत ही शरल है दोसों ध्यान से सुनिएगा दोसों इन शे आपको काफी धनलाब होगा हर छेतर में काफी तरकी आपको देखने को मिलेंगी दोसों आपको शौमवार के दिन दूद शौमवार के दिन कच्चे दूद में जल मिलाकर शुवलिंग के उपर अर्पित करना है जे दोसों इस ये महादी बहुत ज़्यादा प्रशन होते हैं और ये बात हमने आपको पहले भी बताए है जे दोस्तों आपको क्या करना है कि जो भी आपके जुनकाल में हो शके दोस्तों शुमवार के दिन आप गरीब लोगों की सहता जरूर कीजेगा दोस्तों खास इस बात करने रखें जो भी मंदिर के शामने गरीब लोग बेटे होते हैं उनकी शाहत अगर आप करते हैं तो दोसों भोले नाथ और शनीदेब दोनों ही इनसे प्रेशन होते हैं। इनसे जो व्क्तिस जो चाह मंदीर में ले कर जाते हैं, उनकी इक च्छा पूरी हो जाती है। जिया दोसों! तो अगर आप कभी मंदिर जाएं तो दोस्तों इस बात कित्या रखें कि वहाँ पर बेठे जो भी विखारी हैं जो भी लोग हैं उनको आप दान पुन जरूर कीजेगा शाथे साथ दोस्तों आपको बता दें कि घर में माता लक्ष्मी का वाश करने के लिए धनकी वर्षा करते नेने के लिए धर हमेशा आपके घर में आते रहें दोस्तों इनके लिए आपको कौन शे बातों का ध्यान रखना है कौन शे कारें को करना है दोस्तों आक्षिवी को बता दे कि आपको प्रती दिन शुभा जल्दी जगना है और जगते हुए ही शुरुदेव को जलर रफित करना है इसी दोस्तों जल्दी ही जो लोग नोक्री की सहर रख रख रहें दोस्तों उनको नोक्री मिलेगी और शंभावनाएं आपकी जुनकाल में बढ़ने वाली है नोक्री को लेकर और शार्ष साथ दोस्तों शुकरवार के दिन आपको मातालक्षमी के भी पूजा राचना करने हैं और मातालक्षमी का आपको मंत्र ओम भूर भूवश्वाहा इस मंत्र का आपको जाप करना है मन्षी 108 बार आपको जाप करना है और दोस्तों मातालक्षमी को अपने शारे श्रमाप्त हो जाएंगी तो दूसरों इन बातों का आप ध्यान रखिएगा फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शुबी का धन्यवाद आप शुबी का दिन शुब हो मंगल